Hello everybody, myself Dr.Kuldeep Kaur और आज का जो टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं Hindu Succession Act और Hindu Succession Law 2005। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, ये आज़ाद भारत के इतिहास में महिलाओं के लिए लाया गया सबसे ऐतिहासिक और सबसे ज़रूरी कानून है। और Hindu Succession Act या हिंदू उत्तराधिकार कानून 1956 तो पहले भी था, लेकिन उसमें लड़के और लड़कियों के लिए भेदभावपूर्ण नियम थे। उस कानून में लड़कियों को पिता की संपत्ति में कोई अधिकार नहीं था, पिता की सारी संपत्ति लड़कों को मिलती थी। 2005 में इस कानून में संशोधन किया गया और 9 सितंबर 2005 में लागू हुआ। इस नए कानून में पुराने लैंगिक भेदभाव को समाप्त कर लड़का और लड़की दोनों को बराबरी का अधिकार दिया गया। ये कानून 2005 से पहले हुए संपत्ति विभाजन पर भी लागू होगा। इस सिलसिले में एक बड़ा फैसला पिछले साल भी हुआ था, जब न्यायालय ने पैतृक संपत्ति में लड़कियों को बराबर का अधिकार देने की घोषणा की। समान संपत्ति का अधिकार अब तक सिर्फ पिता की अर्जित की हुई संपत्ति पर ही लागू होता था, लेकिन अब पैतृक संपत्ति अब भी स्वतः ही बेटों की होती थी, लेकिन अब नए कानून के मुताबिक पैतृक संपत्ति में भी लड़का और लड़की दोनों को बराबर का अधिकार सुनिश्चित किया गया है। तो आप, अ, ध्यान रखेंगे बड़ी बड़ी चीज़ें कि पैतृक संपत्ति में अब लड़कियों को भी लड़कों के बराबर का अधिकार दे दिया गया है और पूरी तरीके से लैंगिक भेदभाव को समाप्त कर दिया गया है। तो इस कानून ने क्या कर सकते हैं कि एक नया डायरेक्शन दिया है सोसाइटी को, जिससे कि हम फ़र्क मिटा सकें लड़कों में और लड़कियों में। यहाँ पर अब महिलाओं को भी सेम अधिकार दे दिया गया है। Thank you. Please like, share, subscribe my.